हेलो स्टूडेंट्स, ये आपका पार्ट टू वीडियो इस चैप्टर का। पार्ट टू वीडियो में प्रश्नावली सिक्स ए पे है और क्वेश्चन नंबर है वन। क्या निम्नलिखित युग्मों के दो भिन्न भिन्न उदाहरण दीजिए। पहला कह रहा है समरूप आकृति। तो मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था कि सभी वृत्त जो होते हैं ना, सभी वृत्त समरूप होते हैं, सभी वर्ग भी समरूप होते हैं, ठीक है। और भी एग्जाम्पल लिख सकते हैं हम लोग, सभी समबाहु त्रिभुज समरूप होते हैं। तो हमें कोई भी दो दो उदाहरण देने थे, तो दो उदाहरण हो गए। अब इसका देखिए, ऐसी आकृतियां जो समरूप नहीं है, समरूप नहीं है तो अगर मान लीजिए मैं एक वृत्त ले लेता हूं, एक वृत्त ले लेता हूं तथा एक आयत ले लेता हूं, तो कभी समरूप होंगे? नहीं होंगे, ठीक है। दूसरा एग्जाम्पल ले सकता हूं कि एक वृत्त, एक वृत्त तथा एक त्रिभुज ले लो, ये भी समरूप नहीं हो सकता है कभी भी। तो हमें यही उदाहरण देने थे। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर टू देखिए, कह रहा है कि बताइए कि निम्नलिखित चतुर्भुज समरूप है या नहीं। हमें बताना है यहाँ समरूप है कि नहीं। तो मैं यहाँ देखूंगा दोनों चतुर्भुजों में मुझे क्या देखना होगा, तो इनके संगत भुजाओं का अनुपात बराबर होना चाहिए, ठीक है, और संगत कोण बराबर होना चाहिए, तभी नहीं आपके समरूप आकृतियां होंगी। तो यहाँ पे अगर मैं पी क्यू बटा ए बी देखूं तो 1.5 सेंटीमीटर बाई में 3 सेंटीमीटर कितना आ जाएगा, 1 बाई टू आ जाएगा। अगर मैं यहां पर क्यू आर बटा में बी सी देखूं, ठीक है, तो वही 1.5 सेंटीमीटर बाई 3 सेंटीमीटर, ये भी कट के आपका 1 बाई टू आ जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद मैं देखूं आर एस बटा में सी डी, तो ये भी आपका 1.5 सेंटीमीटर और बटा में 3 सेंटीमीटर, ये भी कटेगा, 1 बाई टू आ जाएगा। एक और बच गया आपका यहाँ पे पी एस और बटा में ए डी ले लूं तो यहाँ पे वही हो जाएगा 1.5 सेंटीमीटर और बटा में 3 सेंटीमीटर, तो ये भी आपका एक बटा दो। तो देख रहे हैं इनके संगत भुजाओं का अनुपात तो बराबर हो जा रहा है, यहाँ पी क्यू बटा ए बी बराबर है क्यू आर बटा बी सी बराबर है आर एस बटा सी डी और बराबर है पी एस बटा ए डी, ठीक है। संगत भुजाओं का अनुपात तो बराबर हो जाए, लेकिन इसके संगत कोण क्या बराबर आपको दिख रहा है? नहीं दिख रहा है। ये 90 है, ये 90 से कम है, तो हम लोग देख रहे हैं कि एंगल पी एंगल ए के इक्वल नहीं है या एंगल क्यू एंगल बी के इक्वल नहीं है। इसी तरह से सभी कोण एंगल आर एंगल सी के इक्वल नहीं है, है ना, और एंगल एस इसके बराबर नहीं है, एंगल डी के इक्वल नहीं है। समझ गए ना, ये चारों कोण इसके संगत कोण एक दूसरे के बराबर नहीं है। तो यहां देख रहे हैं संगत भुजाओं का अनुपात तो बराबर हो गया, लेकिन संगत कोण बराबर नहीं हुए, इसलिए दोनों चतुर्भुज समरूप नहीं हो सकते हैं। यहाँ पे लिख सकते हैं कि इसलिए चतुर्भुज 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 पी क्यू आर एस समरूप नहीं है चतुर्भुज चतुर्भुज ए बी सी डी के। या हम डायरेक्टली भी देख सकते हैं कि यह आपका एक समांतर चतुर्भुज है और यह आपका एक वर्ग है। ये समांतर चतुर्भुज ना करके सम चतुर्भुज की और परफेक्ट रहेगा। ये आपका सम चतुर्भुज है और यह एक वर्ग है। तो क्या कभी कोई सम चतुर्भुज किसी वर्ग के समरूप हो सकता है? नहीं हो सकता है, क्योंकि ये एक प्रकार की आकृतियां नहीं है। क्वेश्चन नंबर तीन देखिए, बताइए कि निम्नलिखित चतुर्भुज ए बी सी डी और पी क्यू आर एस समरूप हैं या नहीं। तो ये दोनों एक ही प्रकार के देख रहे हैं आकृतियां, ये दोनों कैसे चतुर्भुज हैं? तो दोनों ये समलंब चतुर्भुज है। ठीक है, चलिए हम लोग यहाँ पे देखते हैं, इनके संगत भुजा का अनुपात देखते हैं। ए बी बटा में पी क्यू 1.5 सेंटीमीटर बटा में 3 सेंटीमीटर कटेगा, एक बटा दो आ जाएगा। बी सी बटा में क्यू आर, तो यहां से हो जाएगा 2.5 सेंटीमीटर बटा में 5 सेंटीमीटर, ये भी कट के एक बटा दो आ जाएगा। फिर आपका सी डी बटा में आर एस 2.4 बट 2.4 सेंटीमीटर और बटा में 4.8 सेंटीमीटर, यहाँ भी कट जाएगा आपका एक बटा दो आ जाएगा। अब एक और बच गया ए डी बटा में पी एस, तो यहाँ भी देखिए 2.1 सेंटीमीटर और बटा में आपका कितना है 4.2 सेंटीमीटर, ये भी कट जाएगा, एक बटा दो आ जाएगा। तो यहाँ पे मैं देख रहा हूं कि इनके संगत भुजाओं का अनुपात बराबर आ गया, ए बी बटा पी क्यू बराबर बी सी बटा क्यू आर बराबर सी डी बटा में आर एस और बराबर ए डी बटा में पी एस। संगत भुजाओं का अनुपात बराबर हो गया। अब मुझे यहाँ संगत कोण देखने होंगे, तो देखो ना यहाँ पे दिख रहा है फिगर में कि एंगल ए बराबर है एंगल पी के, दोनों 105 डिग्री है। एंगल बी बराबर है एंगल क्यू के, दोनों 100 डिग्री है। अच्छा, एंगल सी एंगल आर के बराबर है, एंगल सी बराबर है एंगल आर, ठीक है, कितना है दोनों, तो दोनों 70 डिग्री है, ठीक है। और एंगल डी जो है बराबर है एंगल एस के, यहाँ देखो डी और एस बराबर है, दोनों 85 डिग्री है, ठीक है, 85 डिग्री 85 डिग्री है। तो हम लोग देख रहे हैं कि यहाँ पर संगत भुजाओं का अनुपात बराबर हो गया इन दोनों चतुर्भुजों के, और इनके यहाँ पर संगत कोण भी बराबर हो गए। तो इसलिए कह सकते हैं कि आपका जो चतुर्भुज है, चतुर्भुज ए बी सी डी समरूप है चतुर्भुज किसके? पी क्यू आर एस के। ठीक है, तो ये चतुर्भुज क्या हो गए? समरूप हो गए। समझ गए? तो यही तीन क्वेश्चन आपके एक्सरसाइज में दिए हुए थे। अब इसके बाद कुछ प्रमेय हैं, उन प्रमेयों को हम लोग सिद्ध करना सीखेंगे नेक्स्ट वीडियो में, और उसके बाद हम लोग अगले एक्सरसाइज की तरफ बढ़ेंगे। तो इस वीडियो को हम लोग यहीं पे एंड कर देते हैं। आपको हमारे तीन चैनलों को सब्सक्राइब करना होगा। पहला है path finder classes Chhapra, path finder classes Chhapra. दूसरा है आपका Bharati Bhawan, Bharati Bhawan Ravikant sir, Ravikant sir. और तीसरा चैनल है रविकांत सर के नाम से। तीनों चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और इससे रिलेटेड वीडियो के लिए सीधे डिस्क्रिप्शन में जाएंगे और इससे रिलेटेड नोट्स के लिए गूगल पे जाके सर्च करेंगे W W W dot Ravikant sir, Ravikant sir dot in, और यहाँ जाकर आप सभी क्लासेस के नोट्स और उनके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं।